हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो मैं चैनल, आज मैं आप लगों के लिए लेकर आई हूँ राजस्तान की फेमस बेशन की भरवा मिर्च बनाने की रेसिपी, बहुत ही आसान है और बहुत चल्दी बन जाती है, 10-15 मिनिट में सबजी बनके तयार हो जाती है, लेकिन खाने में इतन का जो सीरा होता है उसे काट लेंगे, बीच में एक चीरा लगाएंगे और जो बीच है उसे निकाल देंगे, बीजों को अगर आप रखेंगे तो एक तो स्टफिंग अच्छे से नहीं होगी और साथ में मिर्ची जो है काफी जादा स्पाइसी लगती है, तो इस तरह से बी जीरा और राई डालेंगे और एक चम्मट जितना मोयन डालेंगे और मिक्स करेंगे और फिर पानी डाल करके इसका गोल बना के तयार कर लेंगे, तो आप कितना ड्राय बेसन भी साथ में चाहते हैं, उस हिसाब से आप यहां पर बेसन की जो क्वांटिटी है वो कम जादा क अगर बहुत जादा लिक्विड हो जाएगा तो सारा बेसन की मिर्च में से बहार निकल जाएगा, तो देखे इस तरह की कंदिस्टेंसी कुछ होनी चाहिए कि वो मिर्ची के अंदर होल्ड रहे, तो इस तरह से मैं यहां पर मिर्च को भर दूंगी और अगर मिर्च जादा लंबी है तो आप उसे दो सीरो में कट कर लें, बहुत जादा छोटे छोटे पीसेज ना करें नहीं तो मैं नहीं रहेगा, सारी स्टफिंग बाहर निकल जाती है, तो मैं इसे दो पोर्शन में काट रही हूँ, यह बड़ी वाली थी इसलिए, और इसके बाद जो थोड़ा यह बड़ा ही रखना है, यह क्वांटिटी आप बढ़ा भी सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बोला, जैसे किसी को ग्रेवी जादा चाहिए होती है सबजी में, वैसे ही यहां पर जो यह ड्राय बेशन है, जो एक्स्ट्रा बेशन हम यूज़ कर देंगे, वो कम जादा कर सक और इसके बाद अब हमें क्या करना है, जो पैन का 《धकन होता है》, उसके उपर आपको जो बेशन हमने बना रखा है उसे लगाना है, तो किस तरह से लगाना है, तो यह देखिए मेरे पैन का धकन है बाराबर लेवल में कवर हो रहा है और जो बेशन हमने कटोरी में अभी थोड़ा गाड़ा वाला जिसमें और बेसन आट किया था उसे इस तरीके से बस हमें पतली-पतली सी लेयर फैला देनी है आप ये क्वांडिटी कम जादा कर सकते हैं और इस तरीके से फैलाएंगे तो ये बिल्कुल गिरना नहीं चाहिए रनी बेसन नहीं होना चाहिए गिर तो सारा पैन में आ जाएगा और वो बेसन क्या होगा दीरे-दीरे मिर्ची के साथ साथ जलने लगेगा तो हमें यहां पर एकदम अच्छा से बिल्कुल जलावा बेसन नहीं चाहिए तो इस तरह से आप धकन पर चिपका है आप कोई भी कड़ाई ले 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 लेवल का धकन ले उस पर चिपका सकते हैं और बस मिर्च को अच्छे से उलट पुलट के जब तक कि वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती तब तक हमें इसे पका लेना है तो आप देखे इस तरीके से इसे पलटते रहें और फिर धकन लगा दे और लास्ट में जब आपको लगे कि मिर अच्छे से हो चुकी है सब तरफ से एकदम सॉफ्ट हो गई है जो बेसन है अंदर का वो भी पक गया है तब आप क्या करेंगे यह जो बेसन धकन पे लगाया है अब यह भी काफी पक चुका है स्टीम से तो इसे इस तरीके से हम बापस से पैन में डाल देंगे ताकि अब यह जो बेसन है हलका सा कुरकुरा हो जाए अगर आप स्टार्टिंग में ही बेसन इसमें डाल देते हैं तो वह कुरकुरा नहीं होता है और अगर इस तरीके से आप चिपका करके आप सोच रहोंगे चिपकाने के ज़रू होते है डाइरेक्ट बेसन लाश्मेड कर सकते हैं पर वह बेसन जो होगा उसमें गुटले बन जाते हैं इस तरीके से अगर डालते हैं तो बेसन जो है अच्छा खिला खिला रहता है तो इस तरीके से बेसन मैंने इसमें डाल दिया है और अब इस बेसन को हम मिर्च के साथ वापस से थोड़ा सा और भून लेंगे थोड़ा स एक बार चाकू डाल के चेक कर लेंगे, चाकू एकदम क्लीन बाहर आया है, बेसन की कोटिंग नहीं आई है साथ में, इसका मतलब सब कुछ अच्छे से पक चुका है, जब सब कुछ पक जाएगा तब लास्ट में अमचूर पाउडर दाल थोड़ा सा खटापन आएगा, जल्दी बन जाती है, दस मिनिट के अंदर सब्जी बन के तयार हो जाएगी, तो रेसिपी को ट्राइज जरूर करिएगा, वीडियो पसंद आई होते हैं इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करना ना भूलें, फिर मिलते हूँ एक और नही रेसिपी के साथ, तब तक कि अलिटे केर और दू करिको कोती है।